आज मैं बनाने जा रही हूँ भेजा और आलू की रेशिपी मैंने कड़ाई गरम होने के लिए रगती है मैंने इसमें देड़ चम्मच भात के ओयन डाला है हमारा तेल गरम हो गया है मैं इसमें आड़ करूंगी जीरा अब हम इसमें आड़ करेंगे जो बड़ी क्यास को मैंने कट करके रख गया था इसे हम गोल्डन ब्रॉण हो गई है अब हम इसमें एक चम्मच भरके लाल मिच पोडर आड़ करेंगे और अब हम इसमें अब रख लेट्चन का पेज आड़ करेंगे एक चम्मच भरके अब अब इसमें अच्छे से पितनेंगे अधनिया पौडर एक स्पून और इतनी सी हल्डी थोड़ा सा पानी आड़ करेंगे हमारा मताला जलेना इन सब्सक्राइब लिक्स करें प्लीज वीडियो को एंड तक जरूर देखें हमारा मसाला अच्छे से बूल चुका है अब हम इसमें आड़ करेंगे मिडियम साइज के टीन टेमैटो मेंने कट करके रखें हुए थे अब हम इसमें आड़ करेंगे स्वाद अनुसा नमत टेमैटो को इसमें हमें अच्छे से गला लेना है चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब करें और बेलो इकन को क्लिक करें ताके हर आने वाली नीव वीडियो आपको मिले हमारे टेमैटो गल रहे हैं मैं इसके साथ आड़ करूंगी आलू दो मीडियम साइज आलू मैंने चॉप करके रखा हुआ था इसके अच्छे से मिला लेते हैं इसकर दाब इसमें आड़ करेंगे एक स्पूल लिंगू का जुल्स अब हम इसमें आड़ करेंगे सुल्म की भाजी यह मैंने एक गड़ी लिखी एक कट इसे मैंने चॉप करके अच्छे मिक्स करेंगे अब इसमें एक बोल इतना पानी आट करूंगी और इसे हम गलने के लिए बहुत्त पल्स धब कर रखेंगे बीजमाश में के लाते रहे ताके ये नीचे लगें दीखे कितनी कलरफुल है फुष्बू भी बहुत प्यारी आ रही है देखिए हमारा आलू 60% गल चुका है अब हम इसमें आट करेंगे ये मैंने साफ करके रखा हुआ था भेजा ये मैंने दो भेजे में हैं अब हम इसमें इसको पकाएंगे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं अच्छे से हम मिक्स करके पकाएंगे सबके रखेंगे तेन मिन्स के लिए ये देखें हमारा भेजा बन चुका है अच्छे से बन चुका है और ये हमारे आवी भी अच्छे से बन चुके हैं अब हम आट करेंगे अपि Veteranseftे गरम अच्छे लेगी ये इन चुका हएं चंपापः मेरी की स्टीन तो आपको आज की def70 को आजकी रेसीपी काईसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइई तुमें प्रवें प्रविंग पार भी ते निकल लिया है और मैं गानिश करोंगी चॉप आनियन और ये कुटी मिल्की पटी या तो यह तो यह थोड़े से अरियन डालते हैं तो फोड़ इसी निमीजी कचिना दले तूँ थेंक यू पर वाचिंग